Hello friends, welcome to my YouTube channel The Journey of Mathematics with Science. Guys, हमने पिछली क्लास में कुछ मैट्रिक्स की थी, ठीक है, और उसके पहले मैंने आपको एक Symmetric matrix और Skew Symmetric matrix की डेफिनेशन के बारे में बताया था। ओके, तो आज हम उसके बेस्ड पे जो भी एग्जांपल्स हैं वो स्टार्ट कर। ओके, लेट्स स्टार्ट। तो हमारी फर्स्ट एग्जांपल है show that the matrix A is a symmetric matrix. अब मैंने आपको बता दिया कि Symmetric matrix क्या होती है, ठीक है। तो अब हम शो करेंगे कि हाँ, जो हमारे पास Matrices गिवन होंगी क्या वो Symmetric या Skew Symmetric हो सकती हैं। अब जैसे इन्होंने ये एक मैट्रिक्स ए दी है हमें, ठीक है, हमें शो करना है कि ये Symmetric matrix होगी। अब Symmetric matrix कौन सी होती थी, उसकी डेफिनेशन क्या कहती थी कि अगर कोई मैट्रिक्स का ट्रांसपोज उसी मैट्रिक्स के इक्वल हो तो हमारी मैट्रिक्स क्या होती है, symmetric matrix. Clear? That means हमें इस क्वेश्चन में ये चीज़ प्रूव करनी है। अगर ये चीज़ प्रूव हो जाए तो हमारा काम हो जाएगा। ओके, तो देखिए हमने क्या करना है, हमें ए मैट्रिक्स गिवन है, आप इसका ट्रांसपोज फाइंड कीजिए। इसका ट्रांसपोज क्या आएगा, जो इसकी रोज होती हैं वो किस में चेंज हो जाती है, कॉलम में। तो ये फर्स्ट रो है, इस ये फर्स्ट कॉलम बन जाएगा, क्या होएगा, वन माइनस वन फाइव। अब सेकंड रो किस में चेंज हो जाएगी, सेकंड कॉलम में, वो क्या आएगा, माइनस वन टू वन। अब थर्ड कॉलम किस में चेंज हो जाएगा, थर्ड सॉरी थर्ड रो किस में चेंज हो जाएगी, थर्ड कॉलम में। तो ये क्या, फाइव वन थ्री। अभी ये देखिए ये दोनों मैट्रिक्स बिल्कुल सेम है ना, तो मतलब ये किसके इक्वल है, ए के इक्वल है। हम लेकर क्या चले थे, ए ट्रांसपोज, हमारे पास आ क्या गया, A. That means A transpose किसके इक्वल है, ए के। क्लियर? तो हमारा ए ट्रांसपोज ए के इक्वल आ गया। अब हमें यही चीज़ प्रूव करनी थी, तो हम लिख सकते हैं hence our matrix is symmetric matrix. Clear guys? अब सेकंड देखिए, show that the matrix A is a skew symmetric matrix. अब जैसे इस क्वेश्चन में हमने प्रूव किया था कि ये मैट्रिक्स Symmetric matrix है, अब हमें प्रूव करना है कि ये जो गिवन मैट्रिक्स है ये Skew Symmetric matrix है, ठीक है। अब Skew Symmetric की डेफिनेशन को रिमाइंड कीजिए, वो क्या कहती थी कि मैट्रिक्स Skew Symmetric कब होती है, अगर उसका transpose negative of the given matrix के इक्वल हो, ठीक है। That means A transpose is equals to minus of A. यही चीज़ हमें प्रूव करनी थी। इसके लिए हमें क्या चाहिए, सबसे पहले ट्रांसपोज। तो हम गिवन जो हमें मैट्रिक्स ए है इसका ट्रांसपोज फाइंड करते हैं, ठीक है, कीजिए।
क्या आएगा? अब ट्रांसपोज क्या होता था, चाहे इसकी रोज को इंटरचेंज कर लो या कॉलम को इंटरचेंज कर लीजिए। मैंने आपको ये भी बताई हुई है ट्रांसपोज वाली वीडियो में, ठीक है। अगर आप मेरी इस चैनल पे आज फर्स्ट टाइम मेरी वीडियोस देख रहे हो तो मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने इन वीडियोस का लिंक भी अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ पे जाके पिछली वीडियोस को चेक कर सकते हो। ओके, तो देखिए इसका ट्रांसपोज फाइंड कीजिए। इस कॉलम को अब मैं चेंज करती हूँ तो फर्स्ट कॉलम किस में चेंज हो जाएगी, फर्स्ट रो में, ठीक है। आप चाहे रो को कर लीजिए या कॉलम को, बस एक को करना है। अब सेकंड कॉलम किस में चेंज होएगा, सेकंड रो में, क्लियर। थर्ड कॉलम किस में चेंज हो जाएगा, थर्ड रो में। ये देखिए अब ये दोनों मैट्रिक्स आ गई, हमारे पास ये ट्रांसपोज आ गया। अब मैं कर, क्या करूँगी, इसमें से माइनस को मैं बाहर निकालूँ, या तो ऐसे बोल लीजिए माइनस को बाहर निकाला, या ऐसे बोल लीजिए माइनस से मल्टीप्लाई किया या डिवाइड किया, ठीक है। अब देखिए अगर मैंने यहाँ पे इससे माइनस से डिवाइड किया तो ज़ीरो, तो ज़ीरो ही आएगा। यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस है ऑलरेडी, तो क्या आएगा, प्लस वन। अब यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे फिर से माइनस वन, यहाँ पे ज़ीरो, और ये क्या आ जाएगा, प्लस वन, यहाँ पे plus one, next is minus one is zero. अब देखिए ये दोनों मैट्रिक्स सेम है ना, तो ये चीज़ किसके इक्वल है, इज इक्वल्स टू माइनस, ये किसके इक्वल है, हम कंप्लीटली ए के, हम लेके क्या चले थे, ए ट्रांसपोज, दैट मीन्स हमारा क्या आ गया, ए ट्रांसपोज किसके इक्वल है, माइनस ए। ओके, तो ये चीज़ ही प्रूफ करनी थी हमें, क्योंकि हमें पता है कि Skew Symmetric matrix क्या होती है, जिसका transpose negative of given matrix के इक्वल हो। ये चीज़ हो गई तो हमारी मैट्रिक्स प्रूफ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, show that A plus A transpose is symmetric matrix where A T denotes the transpose of A, ठीक है, वेयर ए इज दिस। हमें क्या, अब पहले हमें क्या शो करना था, ये जो गिवन मैट्रिक्स ए थी इसको Symmetric शो करना था। अब क्या शो करना है हमें, मैट्रिक्स ए गिवन है, हमें प्रूव करना है कि जो ए प्लस ए का ट्रांसपोज है ये प्लस करके मैट्रिक्स ये कंप्लीट हमारा Symmetric है। कंप्लीटली Symmetric का मतलब क्या होगा, हमें ये चीज़ प्रूव करनी है। देखिए ए प्लस ए ट्रांसपोज का अगर मैं इसका होल ट्रांसपोज करूं तो वो सेम इसी के इक्वल आए। अगर ये चीज़ आती है दैट मीन्स हमारी चीज़ Symmetric होगी, ठीक है। तो इसके लिए मुझे क्या चाहिए, ए है मेरे पास, उसके बाद ए ट्रांसपोज चाहिए, वो फाइंड कीजिए। देखिए ए मैट्रिक्स ये रही, इसका ट्रांसपोज क्या होगा, क्या हो जाएगा, इसकी रोज कॉलम में कन्वर्ट हो जाएगी। तो कीजिए, सबसे फर्स्ट रो क्या है, two three minus one, second row four five two, third row zero six one. अब ये हमारे पास ए ट्रांसपोज आ गया।
अब हमें क्या फाइंड करना है, ए प्लस ए ट्रांसपोज, ठीक है, मतलब इन दोनों को ऐड कर देना है। ये देखिए, अगर मैं आपको यहाँ पे लिख के दिखाऊं क्या आ जाएगा हमारे पास, two three minus one four five two zero six one, ठीक है, प्लस इसका ट्रांसपोज ये रहा two four zero three five six minus one two one, ठीक है, हमने इनको ऐड कर देना है। ऐड कीजिए, two plus two is four, आगे क्या आएगा, three plus four seven minus one, four plus three seven, five plus five ten, two plus six eight, आगे minus one, six plus two eight, one plus one is two, ठीक है। अब ये हमारे पास ए प्लस ए ट्रांसपोज आ गया, क्लियर है, ये चीज़ आ गई। अब हमें फाइंड, यहाँ तक हो गया, हमने क्या फाइंड करना है, इसका ट्रांसपोज, आगे इसका ट्रांसपोज फाइंड करना है। That means A plus A transpose का ट्रांसपोज, वो क्या आएगा देखिए, मतलब इसका ट्रांसपोज, ठीक है, तो इसकी क्या आ जाएगी, ये रो कॉलम में चेंज हो जाएगा, फोर सेवन माइनस वन, ये सेकंड रो आगे seven ten eight, third row मतलब माइनस वन एट टू। अब देखिए इन दोनों को, ये दोनों बिल्कुल सेम है ना, तो ये चीज़ किसके इक्वल थी हमारी, ए प्लस ए ट्रांसपोज, लेके क्या चले थे इसका ट्रांसपोज, आ क्या गया इसके इक्वल, विच इम्प्लाइज हमारे क्वेश्चन में क्या आ गया, ए प्लस ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज किसके इक्वल है, A plus A transpose. That means ये जो whole A plus A transpose matrix है ये Symmetric matrix है। क्लियर है स्टूडेंट? अब देखिए ये हमारा सिमिलरली फोर्थ क्वेश्चन, ये क्या कह रहा है, show that A minus A transpose is a skew symmetric matrix where it is transpose of A. हमें ये गिवन मैट्रिक्स ए है, हमें क्या शो करना अब, ए माइनस ए ट्रांसपोज, ठीक है, ये देखिए ए माइनस ए ट्रांसपोज, इसे क्या शो करना है, Skew Symmetric. Skew Symmetric क्या कहती है कि किसी चीज़ का ट्रांसपोज किसके इक्वल हो, उसके नेगेटिव पार्ट के, इसके इक्वल हो, ठीक है, तो हम यही करेंगे। तो इसके लिए क्या चाहिए हमें, सबसे पहले ए ट्रांसपोज चाहिए, ये हमारी ए मैट्रिक्स है, इसका ट्रांसपोज फाइंड कीजिए, वो क्या आ जाएगा, रोज कॉलम में चेंज हो जाएंगी। ये देखिए फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम में, सेकंड रो सेकंड कॉलम में और थर्ड रो थर्ड कॉलम में कर ली हमने चेंज। आगे हमने क्या फाइंड करना है, इसका ए माइनस ए ट्रांसपोज, यही चीज़ चाहिए, तो वो कीजिए, वो क्या आ जाएगी, देखिए ए मैट्रिक्स हमारे पास ये रही, four minus one two three zero five six one three, clear, minus transpose क्या है ये चीज़, four three six minus one zero one two five three, clear है। अब इसको माइनस कीजिए, क्या आ जाएगा, four minus four is zero, minus one minus three is minus four, two minus six minus four, ये क्या प्लस हो जाएगा फोर, आगे क्या आएगा zero, next is four, next भी four, one minus five is minus four, three minus three is zero. Clear है स्टूडेंट्स? ये हमारा क्या आ गया, ए माइनस ए ट्रांसपोज आ गया। अब हमने क्या फाइंड करना है, ए माइनस ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज। अब इसका ट्रांसपोज फाइंड करेंगे जो हमारे पास आया है। क्लियर? इसके ट्रांसपोज के लिए क्या होता है, रोज कॉलम में चेंज हो जाती है। That means zero minus four minus four four zero four four minus four zero. अब इसका ट्रांसपोज क्या करेंगे, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम में, सेकंड रो यहाँ पे प्लस प्लस, थर्ड रो के लिए यहाँ पे प्लस माइनस, ठीक है, तो ये चीज़ हो जाएगी। क्लियर है? अब ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, इसमें से मा-, नहीं माइनस साइन को बाहर निकालिए, तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा ज़ीरो, यहाँ पे माइनस फोर माइनस फोर, यहाँ पे प्लस हो जाएगा, यहाँ भी प्लस हो जाएगा, यहाँ भी प्लस, अब यहाँ पे माइनस, ठीक है। तो देखिए अब ये दोनों देखिए बिल्कुल सेम है ना। ये हमारे पास क्या चीज़ थी, ए माइनस ए ट्रांसपोज, तो ये किसके इक्वल हुआ, negative of A minus A transpose. Clear है? तो हमारे पास हम लेके क्या चले थे, ए माइनस ए ट्रांसपोज का transpose, A minus A transpose का ट्रांसपोज किसके इक्वल है, minus of A minus A transpose. Clear है? यही चीज़ हमें प्रूव करनी थी, हो गई। दैट मीन्स हमारी ये जो मैट्रिक्स है वो कैसी है, skew symmetric matrix. क्लियर है? अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए वो क्या कह रहा है, if A and B are symmetric matrices of the same order then show that A B is symmetric if and only if A B is equals to B A, that is A and B commute. क्या मीनिंग है, सबसे पहले इसको, इस क्वेश्चन को अच्छे से समझिए। हमें क्या चीज़ गिवन है पहले आप वो चीज़ें लिख लीजिए। क्या चीज़ है, ए और बी क्या है हमारे पास, Symmetric Matrix है। That means A and B वो दोनों क्या है हमारे पास, Symmetric गिवन है। अगर ये दोनों Symmetric हैं तो ए ट्रांसपोज किसके इक्वल होगा, ए के। सिमिलरली अगर बी भी Symmetric है तो बी किसके इक्वल होगा, B transpose is equals to B. Clear है? तो हमें ये चीज़ हम गिवन है, ये चीज़ को आप माइंड में रखिए। यहाँ तक हो गया। उन्होंने ये भी बता दिया कि ये दोनों सेम ऑर्डर के हैं, ठीक है। अब हमें क्या शो करना है वो देखिए, यहाँ तक डन, यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट कीजिए। Then show that A B is symmetric If and only if A B is equals to B A. हमें क्या प्रूव करना है कि ए बी, ये हमें ये तो गिवन है कि ए एंड बी मतलब दोनों अलग अलग Symmetric हैं। अब हमें एक शो करना है कि इनका प्रोडक्ट भी Symmetric होगा। कब Symmetric होगा, उसकी एक कंडीशन दे दी कि if and only if A B is equals to B A. अब ये जो वर्ड है A B if and only if, इसका मीनिंग ये होता है कि अगर फर्स्टली मैं लेके चलूँ कि ये चीज़ मेरे पास गिवन है, ठीक है, फर्स्ट मैं ये लेके चलूँ कि ये मेरे पास गिवन है, तो मुझे प्रूव करना है ये चीज़ कि ए बी बी ए के इक्वल होगा। सेकेंडली अगर मैं लेके चलूँ कि ये चीज़ मेरे पास गिवन है, तो मैं इसको प्रूव करूँगी कि हाँ जी ए बी इज Symmetric, ठीक है। मतलब जब हमारे पास if and only if word लिख कर आ जाए तो हमें दोनों चीज़ों को एक दूसरे के साथ प्रूव करना होता है। क्लियर है गाइस? तो हम सबसे पहले फर्स्ट केस कंसीडर करते हैं कि when A B is Symmetric, ठीक है। ये जो चीज़ थी कि ए एंड बी Symmetric, ये दोनों के केस में हमें गिवन है। अब फर्स्ट केस मैंने कंसीडर कर लिया कि व्हेन ए बी Symmetric, अगर ए बी Symmetric है तो उस केस में हमें क्या चीज़ प्रूफ करना है कि ए बी जो है वो बी ए के इक्वल होगा, that means A and B आपस में कम्यूट करेंगे, ठीक है। अब मैं लेके चली हूँ कि ए बी Symmetric है। अब लिखिए आप यहाँ पे if A B is Symmetric. देखिए जो ऐसे क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चंस में रिप्रेजेंटेशन आपकी बहुत मैटर करती है, तो इस क्वेश्चंस को अच्छे से लिखना है, ओके। तो हमारे पास देखिए क्या लिखा है हमने सबसे पहले, if A B is Symmetric. अब अगर ए बी Symmetric है तो Symmetric की कंडीशन क्या होती है कि उसका ट्रांसपोज किसके इक्वल होता है, given matrix, that means A B के। अब ये देखिए ए बी का होल ट्रांसपोज। अब आपको मैंने पिछली वीडियोस में ट्रांसपोज की कुछ प्रॉपर्टीज बताई थी, बताई थी ना, जिसमें एक प्रॉपर्टी थी रिवर्सल लॉ। रिवर्सल लॉ थी, उसमें क्या कहता था रिवर्सल लॉ कि अगर ए बी का होल ट्रांसपोज है वो किसके इक्वल हो जाएगा, बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज, ये चीज़ थी ना। तो हम इस चीज़ को यहाँ पे अप्लाई करेंगे, ठीक है। अप्लाई किया हमने तो हमें क्या मिल जाएगा, ये चीज़ ये आ जाएगी B transpose A transpose is equals to A B. Clear है। अब हमें गिव नाउ हमें गिवन है कि A and B are Symmetric, ये चीज़ हमें गिवन है ना। ये देखिए अगर मैं इसको फर्स्ट कंसीडर कर लूँ तो हम यहाँ पे ऐसे भी लिख देंगे कि बाय फर्स्ट इक्वेशन या फिर बाय गिवन के A and B are Symmetric. अगर बी Symmetric है तो बी ट्रांसपोज किसके इक्वल होगा, बी के। ए ट्रांसपोज किसके इक्वल होगा, ए के, बिकॉज ए इज Symmetric. तो हमारा बी ए किसके इक्वल आ गया, ए बी के। यही चीज़ हमें प्रूफ करनी थी ना कि if and only if A B is equals to B A. तो हमारा फर्स्ट पार्ट क्लियर है कि हमारा ए बी किसके इक्वल आ गया, बी ए के। ठीक है, हम ये चीज़ लेके चले थे कि ए बी Symmetric है, हमारे पास आ क्या गया, A B is equals to B A. Clear students? अब आप कीजिए सेकंड केस। ठीक है, सेकंड केस में क्या होगा, देखिए उन्होंने यही चीज़ कहा था कि show that A B is symmetric if and only if A B is equals to B A. अब हम लेके चलेंगे कि इफ़, ध्यान रखना यहाँ पे मैंने इफ़ लिखा है, डबल एफ नहीं, जब डबल एफ हो तो उसका मतलब होता है इफ़ एंड ओनली इफ़। अब यहाँ पे मैं क्या लिखूंगी कि if A B is equals to B A, या फिर आप लिख लीजिए कि when A B is equals to B A, ये चीज़ है। तो हमें क्या चीज़ प्रूफ करनी है कि ए बी क्या होगा, Symmetric होगा। क्लियर है? ए बी को Symmetric प्रूफ करने के लिए हमें क्या चीज़ प्रूफ करनी है कि उसका ट्रांसपोज उसी के इक्वल होगा। तो हम पहले से ही कंसीडर करके चलेंगे। क्या कंसीडर किया हमने, ए बी ट्रांसपोज, इसको ही हमने फाइंड करना है, ये हमने कंसीडर कर लिया। अब इसको हमें पता है कि बाय यूजिंग रिवर्सल लॉ ये किसके इक्वल होता है, बी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज। ठीक है, साथ में यहाँ पे लिख लीजिए कि बाय रिवर्सल लॉ। क्लियर है? अब बी ट्रांसपोज और ए ट्रांसपोज, बी ट्रांसपोज देखिए किसके इक्वल आएगा, बी के, बिकॉज बी क्या है हमारी Symmetric. ठीक है, ऐसे ही ए ट्रांसपोज क्या है, इसके इक्वल ए के। ये क्या है, हमें गिवन है कि ए और बी Symmetric हैं। ठीक है, आप यहाँ पे कंप्लीटली लिख लीजिएगा। ये चीज़ आ गई हमारे पास। अब हमें ये चीज़ हम मान के चले थे कि ए बी किसके इक्वल है, बी ए के, तो ये चीज़ हम यहाँ पे अप्लाई कर देंगे कि बी ए किसके इक्वल होगा, ए बी के। देखिए हमारे पास क्या आ गया, ए बी का ट्रांसपोज किसके इक्वल आ गया, ए बी। अब किसी चीज़ का अगर ट्रांसपोज उसी के इक्वल आ जाए तो वो क्या होती है, Symmetric matrix. तो प्रूव हो गया, hence it is symmetric. Okay, तो ये देख लीजिए, एक बार रिपीट कर देती हूँ। क्वेश्चन क्या था, हमें फर्स्ट थिंग गिवन थी A and B are symmetric. हमें प्रूफ करना था कि if and only if A B is B A then A B is symmetric. पहले हमने गिवन थिंग लिख लीजिए क्या है, उसके बाद क्या हमारे पास दो केसेस आएंगे। फर्स्ट केस हमने कंसीडर किया when A B is symmetric, तो हमने प्रूफ किया A B is equals to B A. Secondly हमने कंसीडर किया when A B is equals to B A, तो हमने प्रूव किया A B transpose is equals to A B, मतलब Symmetric है। क्लियर है? तो ये ऐसे क्वेश्चन आपको कुछ इस तरह से करने हैं। इसी रिलेटेड आपको कुछ और भी क्वेश्चंस आएंगे, वो भी ऐसे इजीली सॉल्व हो जाएंगे। ओके, अगर फिर भी आपको किसी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। ओके गाइस, तो हम फिर नेक्स्ट वीडियो में कुछ और क्वेश्चंस के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए बाय। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you guys.